जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube channel Astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं कि वास्तु के अनुसार मंदिर किस दिशा में रखना चाहिए। आप लोगों के अक्सर ये प्रश्न होते हैं। और भगवान का मुख कहाँ पर होना चाहिए, हमारा मुख कहाँ पर होना चाहिए, किचन के अंदर मंदिर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, या मंदिर शौचालय के अगल-बगल में होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। हमारे पास एक ही कमरा है, उसी के अंदर मंदिर है, तो हम ऐसी स्थिति में क्या किया जाए। तो इसके बारे में आज ये कार्यक्रम में चर्चा करेंगे और चर्चा जो है मित्रों शास्त्रों के अनुसार करेंगे, शास्त्र के के प्रमाणिक सिद्धांतों के अनुसार करेंगे। शास्त्र के अनुसार और ऋषि वराहमिहिर के अनुसार उन्होंने बोला है, क्या बोला है? वराहमिहिर उवाच पूर्वे स्थिते देवा स्वास्थ्य आरोग्यदायका, उत्तरे स्थिते देवा धन वृद्धिदायका, पश्चिमे स्थिते देवा संतति शोकदायका, दक्षिणे स्थिते देवा धनहानिदायका। यानी कि वराहमिहिर ऋषि बोलते हैं पूर्व में यदि आप मंदिर स्थापित करते हैं तो वो स्वास्थ्य और आरोग्यता को प्रदान करता है। यदि आप उत्तर दिशा के अंदर मंदिर स्थापित करते हैं तो धन में वृद्धि करता है। दक्षिण पश्चिम दिशा के अंदर यदि आप मंदिर स्थापित करते हैं तो वो संतति और शोकदायक होता है, यानी वो संतान के अंदर क्लेश उत्पन्न करेगा और शोक उत्पन्न करेगा। दक्षिण दिशा के अंदर यदि आप मंदिर स्थित करते हैं तो ऐसे में धन हानि होती है, शत्रु से प्रीति हो जाती है या शत्रु शत्रुताएं ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ऐसे में किस किस डायरेक्शन में आपको मंदिर स्थापित करना चाहिए उसके बारे में चलिए इस कार्यक्रम में जानते हैं।
दादी मित्रों, आज के कार्यक्रम में हम चर्चा करने वाले हैं कि मंदिर यानी कि पूजा घर किस दिशा में शुभ होता है और पूजा घर अगर अशुभ दिशा में हो तो इसका क्या प्रभाव होता है। यदि आपका पूजा घर अशुभ दिशा में होता है तो कहीं ना कहीं आपकी की गई पूजा पाठ और विनती ईश्वर तक या पॉजिटिव शक्ति तक नहीं पहुंच पाती है। आपके घर के अंदर अगर पूजा घर आपका अशुभ दिशा में होगा तो कहीं ना कहीं आपके घर के अंदर पॉजिटिव वाइब्रेशन कभी आ नहीं पाएगी, जिस कारण से बच्चों की उन्नति, बच्चों की ग्रोथ, बच्चों की विद्या, बच्चों के शुभ काम सारे रुक जाते हैं। अगर अगर आपका पूजा घर का दोष होगा तो ज़्यादातर बच्चों की शादी, शिक्षा या नौकरी लग नहीं पाएगी या उनका शुभ काम होते होते रुक जाएगा, क्योंकि वास्तु के अनुसार जो ईशान कोण होता है वो घर के अंदर सबसे ज़्यादा शुभ काम कराने के लिए बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है।
अब हम जानते हैं कि हाँ कि किस दिशा में आपका मंदिर पूजा रूम शुभ होता है। सबसे पहले हम जानते हैं वास्तु के अनुसार आठ दिशाओं के बारे में। वास्तु के अनुसार आठ दिशाएं होती हैं मित्रों, और एक एक जो है ब्रह्म स्थान को छोड़ के आठ दिशाएं होती है। सबसे पहली जो दिश, जो दिशा होती है वो होती है आपकी पूर्व, दूसरी दिशा होती है आपकी नॉर्थ ईस्ट यानी ईशान, तीसरी दिशा आपकी नॉर्थ होती है, चौथी दिशा आपकी वायव्य होती है यानी नॉर्थ वेस्ट, पांचवी दिशा आपकी पश्चिम दिशा होती है, छठी दिशा आपकी जो होती है साउथ वेस्ट यानी कि नैऋत्य दिशा होती है, सातवीं दिशा आपकी साउथ होती है, आठवीं दिशा आपकी आग्नेय कोण साउथ ईस्ट होती है। अब जानते हैं कि मंदिर कहाँ कहाँ पर शुभ होता है। यदि आपने ईस्ट में मंदिर बना रखा है ये स्थिति बड़ी शुभ मानी जाती है। यदि आपने नॉर्थ ईस्ट में मंदिर बना रखा है ये स्थिति आपकी बड़ी शुभ मानी जाती है। यदि आपने नॉर्थ में मंदिर बना रखा है तो ये स्थिति भी बड़ी शुभ मानी जाती है। यदि आपने वायव्य में मंदिर बना रखा है तो ये स्थिति आपकी अशुभ मानी जाती है, क्योंकि ये ये इसके कारक चंद्रमा है और चंद्रमा चलायमान है। जो भी आप पूजा पाठ करेंगे, जो भी प्रभु द्वारा आशीर्वाद मिलेगा वो अल्प समय तक ही रह पाएगा, इसलिए ये स्थिति अशुभ मानी जाती है। इसी प्रकार से यदि आपने मंदिर आग्नेय कोण में बनाया तो ये स्थिति भी आपकी अशुभ मानी जाती है। ऐसे में आपका पूजा पाठ में मन नहीं लग पाएगा, पूजा कर नहीं पाएंगे, तो कहीं ना कहीं ये स्थिति भी आपकी अशुभ मानी जाती है। यदि आपने पश्चिम में मंदिर बनाया तो ये स्थिति भी आपकी अशुभ मानी जाती है, और यदि आपने दक्षिण में मंदिर बनाया तो ये स्थिति भी आपकी अशुभ मानी जाती है। यदि आपने नैऋत्य यानी साउथ की दिशा में यदि आपने मंदिर बनाया तो ये स्थिति भी, ये क्योंकि राहु का स्थान है तो यहाँ पर आप मंदिर जब बनाएंगे, मंदिर तो बना लेंगे, लेकिन इस स्थिति में आप पूजा नहीं कर पाएंगे, आप आधार्मिक हो जाएंगे और कहीं ना कहीं आप गलत चीज़ों के अंदर प्रवेश कर जाएंगे, बुरी ताकतें आपके ऊपर हावी होने लग जाएगी। इसलिए नैऋत्य में और नैऋत्य कोण में, वायव्य कोण में और आग्नेय कोण में तो भूल के भी मंदिर नहीं बनाना चाहिए। अब बात कर लेते हैं आपके मुख्य भ्रमों के बारे में। सबसे पहला जो भ्रम होता है, जो प्रश्न होता है, क्या मंदिर को शौचालय के बगल में बनाया जा सकता है? तो इसका आंसर वास्तुविदों के अनुसार आप मंदिर को मंदिर के बगल में यदि आपका टॉयलेट है तो आप हाँ, आप बना सकते हैं, बशर्ते कि आपको वो टॉयलेट को, उस शौचालय को यूज़ नहीं करना है। जैसे ये स्थितियाँ दो होती हैं। पहला, यहाँ आपका मंदिर है जिसे कहते हैं मंदिर, और यहाँ आपका शौचालय है। यदि आप, आप इस मंदिर को यहीं रखना चाहते हैं तो आपको मित्रों अपने टॉयलेट को पूर्णतया से इसको बंद करना पड़ेगा, इस पे ताला लगाना पड़ेगा, तब आप मंदिर यहाँ पर रख सकते हैं। दूसरी स्थिति होती है कि आपका मंदिर होता है, मंदिर के ठीक सामने शौचालय होता है, दोनों का आमने सामने की स्थिति होती है। ऐसी स्थिति के अंदर मान लीजिए मंदिर है तो आपको टॉयलेट को, टॉयलेट को यहाँ भी आपको बंद करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे भारत के अंदर ज़्यादा लोगों के पास जगहें नहीं है, ज़्यादा कमरे नहीं है, तो आप टॉयलेट को यहाँ पर बंद कर सकते हैं। दूसरा जो प्रश्न आता है वो अक्सर लोगों का आता है, क्या मंदिर रसोई के बगल में या रसोई में रख सकते हैं? तो इसका आंसर है, मान लीजिए आप मंदिर रसोई के अंदर रखना चाहते हैं तो आप मंदिर को रसोई के अंदर रख सकते हैं, या मंदिर को रसोई के बगल में रख सकते हैं, रखना चाहते हैं तो वहाँ भी मंदिर को रसोई के बगल में आप रख सकते हैं। लेकिन ऐसी स्थिति में आपको मंदिर के सुबह शाम दरवाज़ों को पूजा करने के बाद बंद करना पड़ेगा या मंदिर में आपको पर्दा लगाना पड़ेगा। अगर आप ऐसा कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है। यदि आप कमरे में मंदिर रखना चाहते हैं, बहुत लोगों के पास कमरे में ही मंदिर होता है या उनके पास एक ही कमरा होता है, तो वहाँ भी यही स्थिति है कि आप मंदिर कमरे के अंदर रख सकते हैं। आपको सुबह शाम पूजा करने के बाद आपको मंदिर को बंद करना पड़ेगा या पर्दा लगाना पड़ेगा। और तीसरी, तीसरा जो प्रश्न आता है, क्या सीढ़ियों के नीचे मंदिर बनाया जाता है, बनाया जा सकता है? मान लीजिए ये आपकी सीढ़ियाँ हैं और इसके नीचे आप मंदिर बनाते हैं तो ये बहुत अशुभ स्थिति है, ऐसा नहीं करना चाहिए। सीढ़ियों के नीचे मंदिर बहुत बहुत ख़राब रिजल्ट देता है, ऐसा नहीं करना चाहिए। परिवार में क्लेश रहेगा, परिवार में सबकी उन्नति रुक जाएगी, पाठ पूजा करने के बावजूद भी आपके घर में ग्रोथ नहीं हो पाएगी। अधिकतर लोगों के घर में मंदिर सीढ़ियों के नीचे होता है और उनके घर में सारे शुभ काम रुके हुए होते हैं। ऐसी स्थिति में मंदिर को बिल्कुल यहाँ से हटा देना चाहिए। चौथी प्रश्न है, मूर्तियाँ किस दिशा में रखनी चाहिए? मित्रों, भगवान सर्वव्यापी है, भगवान ने ही सारी दिशाएं बनाई हुई है, तो मूर्तियाँ आप किसी भी दिशा में रखें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। हाँ, आपका मुंह पूजा करते हुए आपका मुंह पूरब दिशा की ओर या आपका मुंह उत्तर दिशा की ओर या आपका मुंह ईशान दिशा की ओर होना चाहिए। तो अगर इस तरह का मुंह करना चाहते हैं तो आपको भगवान को, भगवान को या तो नॉर्थ ईस्ट की दीवार पे रखना पड़ेगा, या आपको उत्तर की दीवार पे भगवान को रखना पड़ेगा, या पूर्व की दीवार पे आपको भगवान को रखना पड़ेगा। फिर भगवान का मुंह तो किसी भी दिशा में हो, चाहे दक्षिण में हो, चाहे नैऋत्य के अंदर हो, चाहे आग्नेय में हो, सभी दिशाएं भगवान की है। भगवान को किसी मूर्ति को किसी भी प्रकार का दोष नहीं लगता। बस जो साधक है, जो साधक है उसका मुंह पूर्व, उत्तर और ईशान में होना चाहिए। आज के कार्यक्रम में मित्रों बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी मित्रों।